हेलो दोस्तों, मैं संदीप आप सबका अपने YouTube channel Gyan RBL में स्वागत करता हूं। दोस्तों आपको पता है कि आपके जो JailWarden फायरमैन के जिसके भी एग्ज़ाम निकल चुका है, यानी रिटर्न निकल चुका है, DV PST के लिए बुलाया जा रहा है। पहले सबसे पहले उनको कंग्रेचुलेसन्स दोस्तों। अब देखिए, हम इसमें आपके जो भी डाउट्स हैं वो सब हम क्लियर करेंगे। क्या जितने भी डाउट्स थे सभी को हम क्लियर करेंगे कि आपको क्या करना है, ठीक, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको आ, ले जाने हैं, ठीक है, किससे सिग्नेचर करवाने हैं, यानी राजपत्रित अधिकारी कौन होता है। और बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे थे सर कि हम जात निवास कौन सा लगाएं, स्टेट का या फिर कौन सा लगवाएं, है ना, वो चीज़ हम बताएंगे। और तीसरी चीज़ क्या है कि आपका DV PST में होगा क्या क्या, मतलब क्या क्या मेजरमेंट किया जाएगा। और बता दें कि किसी के अगर नाम में कोई मिस्टेक है, एक दो स्पेलिंग, तो उसके लिए वो क्या कर सकता है, ठीक है, तो सब चीज़ हम बताएंगे। तो आपको चैनल बने रहना है, ठीक, वीडियो को लास्ट तक देखना। देखिए अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि हम इसी प्रकार के वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। चलिए शुरू करते हैं वीडियो को। देखिए अगर आप लोग सोच रहे होंगे कि DV PST में होगा क्या क्या, तो उसके बारे में हम बता दें कि सबसे पहले जब आप जाएंगे तो आपकी अटेंडेंस होगी, ठीक है, कितने बच्चे प्रेजेंट हैं, एक लाइन से बिठा दिया जाएगा, कितने बच्चे प्रेजेंट हैं, कितने एब्सेंट हैं, तो पहले सबसे पहले वो देखते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद आपका क्या होगा, बायोमेट्रिक किया जाएगा कि भैया आप वही हैं कि नहीं, आपका क्या होगा कि थंब लगाया जाएगा, ठीक है, फोटो देखी जाएगी, ठीक, तो आपका क्या होगा, बायोमेट्रिक होगा। जैसा कि आपको पता होगा, आपने बायोमेट्रिक पेपर देते समय भी दिया होगा। अगर आपकी बायोमेट्रिक नहीं मिलती तो आपको बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है। तो इसलिए भैया जिसने भी पेपर दिया वही रेस के लिए जाएगा, वही DV PST के लिए जाएगा, ठीक है। दूसरी चीज क्या होगा दोस्तों, आपके डॉक्यूमेंट्स चेक होंगे। तो डॉक्यूमेंट्स कौन से चेक होंगे उसके बारे में हम आगे बताने वाले हैं, ठीक है, इसी वीडियो में। तो डॉक्यूमेंट्स चेक किया जाएगा, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, आपका हाइट मा, मापा जाएगा और चेस्ट मापा जाएगा। अगर हम बात करते हैं कि हाइट और चेस्ट कितनी कितनी होगी, तो देखिए ये आपकी लिस्ट है, ठीक है। देखिए हाइट और चेस्ट की अगर बात करते हैं तो मेल की बात करते हैं तो मेल में जो है दोस्तों हाइट कितनी होनी चाहिए, एक अड़सठ, यानी एक अड़सठ, ठीक है, सेंटीमीटर, एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होना चाहिए। अगर आप एसटी हैं तो आपको छूट मिलेगा। क्या, अगर आप एसटी हैं तब आपको छूट मिलेगा, आपको एक साठ होनी चाहिए, ठीक है। तो 160 सेंटीमीटर अगर एसटी है तो चल जाएगा, ठीक है। अगर और कोई है कैटेगरी से, जनरल होगा, ओबीसी होगा या फिर एससी से है, तो आपको एक अड़सठ ही लेनी पड़ेगी मेल के लिए दोस्तों, ठीक है। और देखिए, और फीमेल के लिए अगर हाइट की बात करते हैं तो एक सौ बावन सेंटीमीटर होना चाहिए फीमेल के लिए। अगर कोई एसटी फीमेल है दोस्तों तो उसके लिए एक सौ काफ़ी है। क्या एक सौ सैंतालीस पर भी उसका सिलेक्शन होगा। वहीं अगर देखिए, अगर मेल का कैंडिडेट है दोस्तों तो आपको बता दें कि मेल का क्या होता है, चेस्ट भी मापा जाता है। तो देखिए मेल का जो चेस्ट होगा दोस्तों, आपको बता दें कि चेस्ट कितना होना चाहिए। देखिए पाँच सेंटीमीटर फूलना चाहिए, नवासी से दोस्तों चौरासी होनी चाहिए। देखिए इससे ऊपर हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं, मगर कम से कम नवासी होनी चाहिए, ठीक है। और कम से कम फूलने के बाद आपका चौरासी होना चाहिए। कहने का मतलब क्या है कि पाँच सेंटीमीटर कम से कम फूलना चाहिए, इससे ज़्यादा होगा तो चल जाएगा। अगर इससे कम फूलता, मान लिया आपका चेस्ट क्या है पंचानबे है दोस्तों, ठीक है, बहुत ज़्यादा है कोई दिक्कत नहीं, और फुलाने के बाद अट्ठानबे होता तो आपको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाएगा, क्योंकि फुलाने के बाद आपको पाँच फूलना चाहिए। जैसे पंचानबे है तो सौ होना चाहिए, ठीक है। कहने का मतलब क्या है कि चेस्ट फुलाने के बाद आपका पाँच सेंटीमीटर कम से कम फूलना ही चाहिए, ठीक है। उसके बाद बता दें कि अगर आप एस टी हैं दोस्तों तो आपका चेस्ट क्या लिया जाएगा, सतहत्तर से बयासी लिया जाएगा। क्या सतहत्तर से बयासी सेंटीमीटर लिया जाएगा, ठीक है। तो ये दिक्कत आपके साथ नहीं होनी चाहिए, ठीक है, आप सही से करिएगा, ठीक है। पाँच सेंटीमीटर कम से कम आपको फुलाना है, चाहे आपकी चेस्ट जितनी भी हो, कम से कम आपकी नवासी होनी चाहिए, ठीक है, सॉरी उन्यासी होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपके कम से कम पाँच तो प्लस होना चाहिए, मतलब चौरासी तक तो आपका पहुंचना ही चाहिए चेस्ट, ठीक है। तो ये हो गया चेस्ट। अब बात करेंगे डॉक्यूमेंट्स की, तो डॉक्यूमेंट्स कौन कौन से लगेंगे और किससे आपको वेरीफाई करवाना है और किस सीरियल में, सीरीज में आपको उनको लगा के रखना है, ठीक है। चलिए दिखाते हैं आपको। देखिए दोस्तों, जब आपकी चेकलिस्ट मतलब कि आपके DV PST की जब भी आपका एडमिट कार्ड आएगा तब आपको ये DV PST चेकलिस्ट भी जारी की जाएगी, तो इसे भी आपको डाउनलोड करना पड़ेगा, ठीक है। वैसे ये 2018 का है तो सेम ऐसा ही होगा, ठीक है, जिसमें आपका पहले उम्मीदवार का नाम लिखा रहेगा, इस पर पंजीकरण संख्या लिखा रहेगा, रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा, पिता का नाम और रोल नंबर। देखिए आपको लेना क्या क्या है, ठीक है, तो वो चीज़ हम आपको बता दें। देखिए आपको क्या करना है कि एक आईडी लेनी है, आईडी में आपका आधार कार्ड चलेगा, ठीक है, आधार कार्ड ज़्यादा बेटर रहेगा, तो आधार कार्ड ले लेना। क्या आधार कार्ड ले लेना दोस्तों। देखिए आधार कार्ड ओरिजिनल भी ले जाना है और उसकी फोटो कॉपी, देखिए दो फोटो कॉपी करवाइएगा, एक आप क्या करना राजपत्रित अधिकारी से क्या सिग्नेचर करवा लेना और एक अपने साथ रख लेना, और वैसे लगेगा एक ही मगर आपको दो करवा लेना, ठीक है। तो क्या करना है, फोटो युक्त पहचान पत्र, आधार कार्ड। अब कुछ लोग बोल रहे थे कि दोस्त कि सर जी हमारा आधार कार्ड में फोटो सही नहीं, कोई दिक्कत नहीं, वो उसकी प्रॉब्लम है, ठीक है। आपको रख लेना है आधार कार्ड, ठीक है, और कम से कम दो तीन फोटो भी रख लेना, ठीक है, दो से तीन फोटो भी अपने आप रख लेना। तो आधार कार्ड फोटो हो गया। उसके बाद देखिए डोमिसाइल, देखिए डोमिसाइल चाहिए आपको निवास प्रमाण पत्र, और निवास प्रमाण पत्र आपका कहाँ का होना चाहिए, उत्तर प्रदेश राज्य का दोस्तों। और आपको बता दें कि कुछ बच्चे बोल रहे हैं हमने केंद्र का लगा, केंद्र का हमारे पास है, तो केंद्र का नहीं लगेगा, आपका राज्य का होना चाहिए, ठीक है। और सीधी सी बात क्या है कि जो आपने फॉर्म भरते समय भरा था वही होना चाहिए, ठीक है। जो आपने फॉर्म भरा था वही वाला इसमें चेक किया जाएगा। आपने नया बनवाया तो वो मान्य नहीं होगा, ठीक है। तो वहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, वही वाला लेते हैं जो आपने फॉर्म भरते समय मिलाया था, वो फॉर्म आपका निकलवाएंगे, फॉर्म भी लेके जाना होता है, ठीक है। अगर फॉर्म आपके पास है तो उसको भी संभाल रखिएगा, नहीं तो बाद में आपको निकल मतलब कि निकालने की वो दे दिया जाएगा, उससे आप निकाल सकते हैं दोबारा से फॉर्म, ठीक है। तो फॉर्म भी ले जाना होगा, ठीक है। और जो फॉर्म में पड़ा होगा वही आपका मिलाया जाता है, ठीक है। तो वही वाला जो आपने फॉर्म भरते समय लगाया था डोमिसाइल, वो लगा देना। उसके बाद देखिए जो जाति प्रमाण पत्र होता है, ठीक है, जाति सर्टिफिकेट दोस्तों, तो जाति किसका किसका लगेगा, ओबीसी का, ठीक है, एससी का, एसटी का, जिस जिस भी जाति से आप हैं दोस्तों वो अपना सर्टिफिकेट जरूर ले जाना, ठीक है, ओबीसी, एससी, एसटी दोस्तों। और जो आपने फॉर्म भरते समय लगा था, हम देखिए दोबारा फिर बता दे रहे हैं कि जो भी आपने फॉर्म भरते समय लगाया था वही वाला ले जाना है, ठीक है। दूसरा ले जाओगे कोई दिक्कत, परेशान हो जाओगे, वैसे लेके जा सकते हो कोई दिक्कत नहीं, आप नया भी अगर है तो लेके जा सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं है दोस्तों, ठीक है। मगर इसे जरूर ले जाना, नहीं तो फिर प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। अगर देखिए आप नहीं ले जाओगे इनको ये ओबीसी, एससी, एसटी, तो आपको जनरल कैटेगरी में फिर से डाल दिया जाएगा, क्योंकि अगर आपके पास सर्टिफिकेट नहीं मिलते हैं तो आपको जनरल कैटेगरी में वो डाल देंगे, ठीक है। उसके बाद आपके अगर नंबर सही होंगे तो आप सेलेक्ट हो जाओगे, नंबर कम होंगे दोस्तों तो जर्नल से बाहर भी हो सकते हो, इसलिए वही आप ले जाइएगा जो आपने उसमें फॉर्म भरते समय डाला था। नए भी ले, ले जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं, साथ में लेते रहिएगा फोटो कॉपी करवा के, और ओरिजिनल भी ले जाना है, ठीक है। चलिए उसके बाद देखिए अगर एक सर्विसमैन है तो आपका जो सर्टिफिकेट होता है उसे ले जाना है, स्वतंत्रता सेनानी है तो वो ले जाइएगा, ठीक है। अगर आप कोई कर्मचारी हैं दोस्तों तो उसको भी ले जाइएगा, और होम गार्ड है तो उसे भी आप ले जाइएगा, ठीक है। अगर नहीं है तो इनको अवॉइड कर दीजिएगा, ये आपके लिए नहीं है। उसके अलावा क्या है दोस्तों, टेंथ की मार्कशीट और देखिए अंक पत्र और जो आपका होता है प्रमाण पत्र, दोनों ले जाना है, ठीक है। देखिए पहले क्या होता था कि एक अलग अलग होते थे, मतलब कि मार्कशीट अलग होती थी और दोस्तों अंक जो सर्टिफिकेट अलग होता था, ठीक है। मगर अब क्या होता, दोनों एक ही में दे दिए आते हैं, ठीक है। अब क्या होता, दोनों एक ही में, तो अगर दोनों एक ही में है दोस्तों जिसमें फोटो लगा होता है और इधर आपके नंबर दिए होते हैं, अगर वो वाला है तो एक ही ले जाना है, ठीक है। फिर परेशान मत होइएगा, उसमें आपका दोनों होता है। अगर आप पुराने हैं, ठीक है, तो आपका दो लगेगा, ठीक है। तो चलिए हम दिखा भी देंगे कि किस प्रकार से कौन सा होता है। उसके बाद दोस्तों इस तरह बारहवीं का भी, ठीक है, बारहवीं का भी ले जाना है, अंक प्रमाण पत्र और जो आपका सर्टिफिकेट होता है दोनों ले जाना, ठीक है। तो इसकी फोटो कॉपी, ठीक है, और वो सब लेके जाना है, ठीक। अब देखिए इसके बाद क्या होना चाहिए आपका, देखिए प्रादेशिक सेना, अगर सेना में है तो सेना वाला, और एनसीसी का रखा तो एनसीसी का बी सर्टिफिकेट होना चाहिए, ठीक। उसके अलावा दोस्तों आपको क्या बता दें कि ओ लेवल अगर आपने लगाया है उसमें तो ओ लेवल का भी सर्टिफिकेट ले जाइएगा, ठीक है। ये चीज़ आपको पता है। अब देखिए आपकी क्या होगा, ऊंचाई नापी जाएगी, वजन तो नापते नहीं है, ठीक है। चेस्ट आपकी मापी जाएगी, चेस्ट हमने बता दिया कि 79 से 84 होनी चाहिए, ठीक है।
तो ये चीज़ें आपको पता होना चाहिए। और ऊंचाई आपकी पहले हम बता चुके हैं क्या क्या होना चाहिए। चलिए एक बार आपको दिखा देते हैं कि कौन सा सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। ये देखिए जैसे कि ये दिख रहा है दोस्तों, इस तरह का अगर होगा तो आपको केवल एक ही लगेगा मार्कशीट में। देखिए इसमें अंक पत्र और दोनों है ना, सर्टिफिकेट भी है अंक पत्र भी है। ऐसा थोड़ा सा अगर इस तरह दिख रहा होगा, यहाँ फोटो लगा होगा और देखिए ये पूरे नंबर हैं। तो देखिए अगर ऐसा होगा तो केवल एक ही होगा दोस्तों, ठीक है। आपको केवल यही ले जाना है 10वीं 12वीं का एक एक करके इसका फोटो कॉपी, ठीक है। अगर देखिए पुराने वाले में हो, अगर आप पहले पास हुए हैं, ठीक है, तो आपको दिखा दें। देखिए अगर इस तरीके से है तो इसको बोलते हैं अंक पत्र। क्या इसमें देखिए आपके नंबर होंगे, केवल आपका जो सर्टिफिकेट होगा वो नहीं होगा। अगर इस तरीके से है आपका, पहले आपने दिया होगा, ठीक है, पेपर टेंथ और ट्वेल्थ का, तो इस तरीके से आया होगा, इसके साथ में एक प्रमाण पत्र अलग से मिला होगा। तो इस तरीके से अगर मिला होगा आपके पास होगा अंक पत्र, तो आपको दो ले जाने होंगे, ठीक है, एक अंक पत्र और एक प्रमाण पत्र, ठीक है। तो ये चीज़ समझ गए होंगे कि कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं। और आपको बता दें कि एक क्रम से इनको लगा लेना है, ठीक है। एक क्रम से कैसे लगाएंगे वो हम आपको बता दें दोबारा से। देखिए एक क्रम से कैसे क्या क्या लगाएंगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने आधार कार्ड की फोटो कॉपी लगानी है, ठीक है, इसी क्रम में, ठीक। उसके बाद आपको क्या करना है, डोमिसाइल लगाना है, निवास लगाना है। अगर आप जर्नल हैं तो आपको कोई जरूरत नहीं है, ठीक है। अगर ओबीसी एससी एसटी है तो आप अपना फिर सर्टिफिकेट लगाइएगा, कौन सा, जाति वाला, ठीक है, एक क्रम से, ठीक है, जाति वाला लगाइएगा। उसके बाद देखिए अगर एक्स सर्विसमैन तो आप एक्स सर्विसमैन लगा लीजिए, नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, फ्रीडम फाइटर है तो वो लगा लीजिएगा। अगर गवर्नमेंट एम्प्लॉय है वो लगा लीजिएगा, होम गार्ड है तो लगा लीजिएगा, अन्यथा नहीं है तो छोड़ दीजिएगा, ठीक है। फिर उसके बाद आप टेंथ की क्या लगाएंगे, पहले देखिए मूल अंक पत्र, पहले अंक पत्र होगा, ठीक है। फिर उसके बाद क्या लगाना आपको, फिर उसके बाद आपको क्या लगाना है दोस्तों, सर्टिफिकेट, ठीक। फिर 10वीं का सर्टिफिकेट लगा लेना है। फिर उसके बाद आपको 12वीं का लगाना है अंक पत्र और फिर 12वीं का सर्टिफिकेट। तो इस तरीके से आपको डॉक्यूमेंट एक तैयार कर लेना है, स्टेपलर कर लेना है और आपको पहुंच जाना है राजपत्रित अधिकारी के पास, ठीक है। वहां आप जाएंगे दोस्तों, ठीक। अगर आपके पास एनसीसी है एनसीसी लगा लीजिएगा, उसके बाद ओ लेवल, ठीक। तो इसी क्रम में आपको लगाना है। फिर उसके बाद जाना है कहाँ पर आपको, राजपत्रित अधिकारी के पास, वहाँ आपको ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स भी ले जाने हैं, ठीक है। देखिए राजपत्रित अधिकारी का होता है, कोई भी एमबीएस एमबीबीएस अगर डॉक्टर है दोस्तों, या फिर कोई इंटर कॉलेज है वहाँ के प्रिंसिपल है दोस्तों, वहाँ जा सकते हैं, ठीक है। जैसे कि हमारे यहाँ क्या है दोस्तों, एक अस्पताल है, ठीक है, जानवरों का अस्पताल है दोस्तों, वहाँ पे हम जा सकते हैं, जैसे रायबरेली में, ठीक, जानवरों का अस्पताल दोस्तों, वहाँ जा करके हम करवा सकते हैं। अगर हमारे यहाँ से कोई है रायबरेली से, ठीक, तो वहाँ जाइएगा, कुछ बहुत पैसे लेते हैं, वैसे आपको पता है कि सरकारी कैसे होते हैं ना, अगर कुछ लेते हैं तो दे दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं, 10-20 रुपये, ठीक है, वो कर देंगे, ठीक, और कर देंगे, आपका मोहर लगा देंगे और क्या करेंगे, आपके उसमें साइन कर देंगे। तो आपको ले आना, देखिए हर एक उस पर होगा, ऐसा नहीं केवल एक ही पे प्रति पे उन्होंने टेंथ के मार्कशीट पे कर दिया या फिर आधार कार्ड पे कर दिया तो आप लेकर चले आए, सब पे करवाना, ठीक, सब पे मोहर लगेगा, सब पे उनकी साइन होंगे। तो ये आपको करवा के आराम से इत्मीनान से बैठ जाना। और हाँ, अगर बता दें आपको कि आपके नाम में कोई मिस्टेक है, ठीक, आपके नाम में कुछ बहुत मिस्टेक है, पापा के नाम में है, ठीक है, तो ऐसे कुछ अगर सिचुएशन है दोस्तों, तो उसके लिए बस एक ही जरिया है कि आप एफिडेविट बनवा लीजिएगा। क्या एफिडेविट बनवा लीजिएगा? कोई जो कोर्ट कचहरी होती है वहाँ जाइएगा, दस पंद्रह रुपए का जो स्टाम्प होता है दोस्तों उस पर आप लिखवा लीजिएगा, और वही केवल एकमात्र चारा है दोस्तों, और कुछ नहीं, ठीक है। तो आप उस पर लिखवा लीजिएगा, ठीक है, उसे साथ में ले जाइएगा। देखिए मान लिया कि क्या होता है, कभी बार के नाम में मिस्टेक होती है, मान लिया हमारा नाम क्या है, संदीप है, ठीक, संदीप है, ठीक है, हमने फॉर्म भरते समय डी डबल ई पी लगाया है दोस्तों, ठीक है, और उसमें क्या फॉर्म में हमने और हमारा अगर रियल नेम क्या है, अगर मान लिया संदीप आई पी है दोस्तों, ठीक है, तो हम क्या करेंगे, थोड़ी सी मिस्टेक है मगर हमें वो बनवा लेना है, ठीक है, हमें बनवा लेना है अपना क्या दोस्तों एफिडेविट, ठीक है। अब देखिए एफिडेविट बनवा के ले जाना, उसे अलग रखना है, ठीक है। जब कभी वो मान लिया कि देखिए कभी कभार क्या होता है, हमने देखा भी है कि जब अधिकारी चेक करता है वो इतना गौर नहीं देता है, एक आध स्पेलिंग मिस्टेक होती कोई दिक्कत नहीं, चल वो छोड़ देता, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होती है तो उसे पता भी नहीं चलता, ठीक है। जब आपसे वो पूछे कि भैया ये नाम गलत, तब आप दिखाना, ऐसा नहीं पहले आप दिखा दो कि सर इसमें नाम गलत है, हमने ये बनवा के लाया हूँ, ठीक, तो ऐसा मत करिएगा, पहले उसे चेक करने दीजिए, अगर वो पकड़ पाता है तब कोई दिक्कत, तब आप दिखा दीजिएगा, अगर नहीं पकड़ पाता तो फिर तो कोई दिक्कत ही नहीं है, ठीक है, फिर आगे वो दिक्कत प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। तो ये चीज़ आपको करना है, यही चीज़ करना है, ठीक। और अपने सारे डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल भी ले जाना है, और जो आप फोटो स्टेट करवाओगे वो भी ले जाना है, ठीक है। तो ये आपके रिलेटेड कोई भी जो भी दिक्कत थी हमने समाप्त कर दी दोस्तों, ठीक है। और खास करके आपके जो फॉर्म भरते समय दोस्तों जो भी सर्टिफिकेट लगाया वही ले जाइएगा, और नया है तो उसे भी डाल के ले जाइएगा, कोई दिक्कत नहीं, वहाँ भगाया नहीं जाएगा, ठीक है। मगर एक चीज़ ये आप कंफर्म रखना, ठीक है। तो चलिए थैंक यू, धन्यवाद। अगर वीडियो पसंद आई तो दोस्तों लाइक कर देना और चैनल से बने रहना, क्योंकि कोई भी प्रॉब्लम होगी तो हम आपके साथ शामिल हैं, ठीक है। तो समझ लीजिएगा, तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, और हम आगे एसआई की भी तैयारी करने वाले हैं, जिनका नहीं हुआ वो एसआई की तैयारी भी अच्छे से कर सकते हैं। थैंक यू, धन्यवाद, बेस्ट ऑफ लक। और आपको बता दें कि आपके जो रेस है दोस्तों वो 22 तारीख से स्टार्ट भी हो जाएंगे, ठीक है, 22 मार्च से ही स्टार्ट हो जाएंगे रेस भी, तो रेस तैयार करते रहिएगा, ठीक है, साथ ही साथ, क्योंकि आपको पता है कि रेस के लिए भी ज़्यादा समय नहीं है। थैंक यू, धन्यवाद।